जो भी नियमावली आई है उस नियमावली के समर्थन में लोगों को खड़ा होना चाहिए। इससे राज्य का हित होगा, शिक्षा का हित होगा और हमारा हमारी जो विरासत रही है, ज्ञान की भूमि बिहार की जो विरासत रही है कि दुनिया भर में डंका बजता था बिहार के ज्ञान का, उस उस दिशा में सरकार के ये कदम पड़े हैं। वो संशोधन कराना चाहते हैं, हाँ, तो इस मामले में स्पष्ट है सरकार की दृष्टि। ये बिहार वासियों के लिए एक बड़ा बेरोजगारी दूर करने का, नौकरी पाने का अवसर है।
नई शिक्षक नियमावली को लेकर लगातार विरोध देखने को मिल रहा है और तमाम संगठन इसका विरोध कर रहे हैं। साथ ही साथ बिहार की सत्ता में शामिल माले यानी कि लेफ्ट पार्टियां जो है वो भी लगातार इसका विरोध करती नजर आ रही हैं और इसको लेकर बिहार सरकार के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर Chandrasekhar यादव ने बड़ा बयान दे दिया और कहा है कि अगर आप बेरोजगारों को नौकरी नहीं दिलाना चाहते हैं तो आप ऐसा करते रहें, आप विरोध करते रहें, इससे जो समय है वो और बढ़ता जाएगा, जो नौकरी मिलनी है उसमें और समय लगता जाएगा। क्या कह रहे हैं मंत्री Chandrasekhar यादव, पहले आप वो सुने।
न्यायालय का आदेश है तो इस आदेश को सब लोग मानेंगे ना।
पर बीजेपी बीजेपी के लोग कह रहे हैं कि
अच्छा शिक्षा मंत्री जी लगातार एक मिनट लगातार लेफ्ट पार्टीज के लोग मिल रहे हैं अलग अलग दलों से। आपने देखा होगा कि आपके प्रदेश अध्यक्ष से भी मुलाकात हुई है, जेडीयू के प्रदेश अध्यक्ष से भी मुलाकात हुई है, कांग्रेस के नेताओं से भी मिले हैं। वो लगातार ये कह रहे हैं कि संशोधन होना चाहिए, तेरह और चौदह मई से विधायकों का घेराव भी होना है।
<laughs> जो संशोधन कराना चाहते हैं, हाँ, तो इस मामले में स्पष्ट है सरकार की दृष्टि। ये बिहार वासियों के लिए एक बड़ा बेरोजगारी दूर करने का, नौकरी पाने का अवसर है।
जी।
इसको किसी भी ढंग से अगर आप इसको लटकाना चाहते हैं तो बिहार के बेरोजगारों के हित में नहीं है और ना शिक्षा के हित में है।
जी।
इसलिए इसलिए जो भी जो भी नियमावली आई है उस नियमावली के समर्थन में लोगों को खड़ा होना चाहिए। इससे राज्य का हित होगा, शिक्षा का हित होगा और हमारा हमारी जो विरासत रही है, ज्ञान की भूमि बिहार की जो विरासत रही है कि दुनिया भर में डंका बजता था बिहार के ज्ञान का, उस उस दिशा में सरकार के ये कदम पड़े हैं। इसके विरोध में लोगों को खड़ा नहीं होना चाहिए।
आंदोलन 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 की चेतावनी दी जा रही है, उसको किस तरह से?
कांग्रेस के नेता है कांग्रेस के नेता वो भी कह रहे हैं कि संशोधन की जरूरत है।
आज़ाद मान ले, अगर मान ले मान लीजिए कोई साथी या कोई संगठन आंदोलन का रुख करते हैं तो यह उचित नहीं होगा।
कांग्रेस के नेता कह रहे हैं कि संशोधन की जरूरत है।
हाँ।
सीधे तौर पर बिहार के शिक्षा मंत्री ने कहीं ना कहीं ये ज़रूर बता दिया है कि बिहार सरकार इस नई शिक्षक नियमावली को हटाने वाली नहीं है और जो उनके सहयोगी हैं यानी कि माले और तमाम जो शिक्षक संगठन हैं वो इसका जब विरोध करते नजर आ रहे हैं, इसको लेकर सीधे तौर पर बिहार के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर Chandrasekhar यादव ने ये ज़रूर कह दिया है कि आप विरोध करते रहिए, इससे बेरोजगारों को जो नौकरी मिलने का जो एक जरिया बना है वो भी कहीं ना कहीं विलंब हो जाएगा और इससे परेशानियां बेरोजगारों की ही होंगी। हम चाहते हैं कि सभी लोग इसका सहयोग करें, समर्थन करें, ये हित में है, इससे बिहार की शिक्षा व्यवस्था सुधरेगी। इसी वजह से ये बड़ा फैसला लिया गया है। कहीं ना कहीं जो लगातार जो शिक्षक संगठन और जो पार्टियां, लेफ्ट पार्टियां हैं या फिर भारतीय जनता पार्टी, तमाम जो पार्टियां या फिर जो संगठन इसका विरोध कर रहे हैं उनको करारा जवाब दिया है बिहार के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर Chandrasekhar यादव ने। सहयोगी अमित के साथ विशाल भारद्वाज, HD News पटना।